हेलो दोस्तों, मैं पारस यादव आपका स्वागत करता हूं आपके अपने फेवरेट यूट्यूब चैनल FanBlaze पर। आशा करता हूं आप सब स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे। आज मैं आपके लिए FanBlaze की ओर से लेकर आया हूं एक और cricket मैच की जानकारी से भरा वीडियो। इन जानकारी का प्रयोग करके आप मेगा ग्रैंड लीग और दूसरे बहुत से कॉन्टेस्ट जीत सकते हैं। दोस्तों, आज हम बात करेंगे टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के सेकंड मैच की, जो कि खेला जाएगा Bangladesh vs Scotland के बीच में सतारह अक्टूबर को शाम साढ़े सात बजे भारतीय समय अनुसार Al Emirate cricket ground Al Emirate में। इससे पहले हम आज होने वाले मैच के बारे में बात करें, मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लीजिए और साथ ही घंटी यानी बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए, और ताकि आपको हमारी सभी वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। और हाँ, अगर आपने अभी तक हमारी FanBlaze ऐप को डाउनलोड नहीं किया है तो लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप FanBlaze ऐप को डाउनलोड कीजिए, जहां आपको मिलेगी फैंटेसी स्पोर्ट्स की न्यू अपडेट्स और साथ ही हमारे social media handles Instagram, Facebook and Telegram के लिंक्स भी मिलेंगे, जिनको आप जरूर ज्वाइन कर लीजिए फॉर ऑल न्यू इन्फॉर्मेशन। अब चलते हैं अपने मैच प्रीव्यू पर। सबसे पहले बात करेंगे ग्राउंड पिच रिपोर्ट की। यहाँ की पिच न्यूट्रल रहती है, बैटिंग फ्रेंडली ट्रैक होने के साथ इनिशियल हेल्प पेसर्स को मिलती है। लेटर ऑन पेसर जो वेरिएशन यूज़ करते हैं और स्पिनर्स को इस पिच से मदद मिलती है। चेजिंग साइड को इस वेन्यू पर एडवांटेज रहता है। लास्ट बयालीस मैचों की बात करें दोस्तों तो एवरेज स्कोर रहा है एक सौ पच्चीस के डेढ़ सौ के बीच में। बैटिंग फर्स्ट ने मैच जीते हैं सोलह, सेकंड ने जीते हैं छब्बीस, तो चेजिंग साइड को यहाँ एडवांटेज है। लास्ट पाँच मैचों की बात करें जो इस ग्राउंड पर खेले गए हैं, वहाँ पर चेजिंग साइड ने मैच आसानी से जीते हैं और विकेट्स फाइनल रेशियो रहा है तीस विकेट गए हैं पेसर्स को, छब्बीस विकेट गए हैं स्पिनर्स को। तो आप अपनी टीम में बैलेंस कॉम्बो बना के रखिएगा, दो स्पिनर और दो पेसर का मिक्सचर जरूर रखिएगा, क्योंकि दोनों को इस पिच से अच्छी मदद मिलती है, खासकर पेसर जो वेरिएशन यूज़ करते हैं। अब देखते हैं वेदर रिपोर्ट। वेदर नॉर्मल रहेगा, सनी वेदर रहेगा, बारिश की कोई संभावना नहीं है। अब देखते हैं वेन्यू टॉप परफॉर्मर Scotland की तरफ से। Scotland की तरफ से Calum MacLeod twelfth highest run scorer इस वेन्यू पर तीन मैचों में एक सौ सतारह रन बनाए हैं, एवरेज रहा एक सौ सतारह का। अगर पहली बैटिंग करते हैं तो आपकी ग्रैंड लीग के कैप्टन वाइस कैप्टन की चॉइस रहेंगी। Kyle Coetzer twenty first highest run scorer of this venue, तीन मैचों में अठहत्तर रन बनाए हैं, छब्बीस के एवरेज से हाई स्कोर है चौहत्तर। Mark Watt eleventh highest wicket taker on this venue, तीन मैचों में सात विकेट लिए, ग्यारह की शानदार एवरेज से थ्री फर भी इसी वेन्यू पर लिया है। ग्रैंड लीग की पिक रहेंगे आपके लिए। एलेस्डर इवेंस अगर फर्स्ट बॉलिंग करते हैं तो आपकी ग्रैंड लीग की कैप्टन वाइस कैप्टन की चॉइस रहेंगे, उस उनको इस वेन्यू का अच्छा खासा अनुभव है। अब देखते हैं दोनों टीमों के वार्म अप मैचेस के रिकॉर्ड्स। Bangladesh ने हालांकि दोनों मैच वार्म अप हारे, लेकिन उन्होंने अच्छी फाइट दी और मेन प्लेयर्स की अवेलेबिलिटी के बिना भी उन्होंने अच्छा फाइट दिखाया। इस मैच के लिए Bangladesh फेवरेट रहेगा।
Bangladesh के वार्म मैचेस की बात करें दोस्तों तो सौम्य सरकार ने काफ़ी अच्छा परफॉर्म किया। अगर ये टीम में आते हैं प्लेइंग इलेवन में तो आपकी ग्रैंड लीग की कैप्टन वाइस कैप्टन की चॉइस रहेंगे। सौम्य सरकार ने सैंतीस रन पहले मैच में बनाए, उससे पहले मैच में चौंतीस रन के साथ दो विकेट भी लिए। वहीं बॉलिंग से तस्कीन अहमद ने पहले मैच में दो विकेट, दूसरे मैच में एक विकेट लिया। और बैटिंग से नूरुल हसन ने अड़तीस रन का योगदान दिया लोअर मिडल ऑर्डर से Bangladesh की तरफ से। पहला मैच आयरलैंड ने तैंतीस रन से Bangladesh को हराया, दूसरा मैच श्रीलंका ने चार विकेट से Bangladesh को हराया। Scotland की बात करें दोस्तों, Scotland ने वार्म अप मैच में काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस किया है, दोनों मैच अपने जीते हैं नामीबिया और नीदरलैंड से। नामीबिया को Scotland ने उन्नीस रन से हराया, जहां पर जॉर्ज मुंशी ने सत्तर रन की शानदार पारी खेली और Matthew Cross technical sounded batsman wicket keeper batsman Scotland के सत्तावन रन का योगदान दिया और रिची बेरिंगटन ने पच्चीस रन का योगदान दिया। बॉलिंग से ब्रैड व्हील ने दो विकेट लिए, मार्क वेट ने दो विकेट लिए और माइकल लीस्क ने एक विकेट लिया। इससे पहले नीदरलैंड के साथ मैच हुआ Scotland का, जहां पर Scotland पहले बैटिंग करते हुए एक सौ बाईस रन ही बना पाया, लेकिन उन्होंने नीदरलैंड को इक्यानवे रन पर रोक दिया। बॉलिंग से टॉप परफॉर्मर है मार्क वैट चार wicket, Chris Greaves four wicket. Batting से कैलम मैकलियोड ने बत्तीस रन की नाबाद पारी खेली, माइकल लीस्क ने लोअर मिडल ऑर्डर से तीस रन का योगदान दिया और इस तरह से Scotland को नीदरलैंड ने इकतीस रन से हरा दिया अपने स्पिनरों के बदौलत। तो Scotland को इस इस मैच में आप हल्के में मत लीजिएगा, वो Bangladesh को अच्छी खासी टक्कर दे सकती है। अब बात करते हैं हेड टू हेड मैच के रिकॉर्ड की, जो दोनों टीमों के बीच में अब तक टी ट्वेंटी का एक मैच खेला गया है, जहां पर Scotland ने Bangladesh को चौंतीस रन से हरा दिया था। चौबीस जुलाई दो हज़ार बारह को ये मैच खेला गया था, जहां टॉप परफॉर्मर रहे थे रिची बेरिंगटन, जिन्होंने सौ रन की शानदार पारी खेली थी और बॉलिंग से जोश डेवी ने तीन विकेट लिए थे और वहीं Scotland के राइट आर्म ऑफ स्पिनर ने तीन विकेट लिए थे। तो इस मैच में आप माइकल लीस्क पर ग्रैंड लीग के लिए कैप्टन वाइस कैप्टन पर जरूर ध्यान देना। वहीं Bangladesh की तरफ से शकीब अल हसन ने इकतीस रन का योगदान दिया, साथ में एक विकेट लिया, महमूदुल्लाह ने एक विकेट लिया। अब बात करते हैं दोनों टीमों की क्या रहेंगी probable eleven with recent performance. Bangladesh की प्रोबेबल इलेवन इस प्रकार रहेगी: मोहम्मद नाइम, लिटन दास, शकीब अल हसन, रहीम महमूदुल्लाह, आफिफ हुसैन, नूरुल हुसैन, सैफुद्दीन, रहमान और अहमद और नसूम अहमद। मस्ट पिक रहेंगे हमारे मोहम्मद नईम, जिनका रिसेंट फॉर्म काफ़ी अच्छा और टेक्निकल साउंडेड बैट्समैन है। शकीबुल हसन काफ़ी टैलेंटेड ऑलराउंडर है, ये हमारे सेकंड मस्ट पिक रहेंगे। थर्ड मस्ट पिक रहेंगे महमूदुल्लाह, जिनका रिसेंट बैटिंग फॉर्म काफ़ी शानदार है, बॉलिंग से भी कंट्रीब्यूट कर सकते हैं। Mustafizur Rahman Fizz death ball specialist bowler, काफ़ी अच्छी बॉलिंग फॉर्म में है और डेथ बॉलिंग करते हैं, तो आपके मस्ट पिक रहेंगे। पांचवी मस्ट पिक रहेंगे हमारी तस्कीन अहमद, जिनका वार्म अप मैचेस में काफ़ी अच्छा रिसेंट फॉर्म था, और नसूम अहमद आपकी ग्रैंड लीग की फंड पिक रहेंगे, क्योंकि Scotland के राइट हैंड बैट्समैन ज़्यादा हैं और left hand orthodox bowler Scotland को दिक्कत में डाल सकता है। और ग्रैंड लीग की कैप्टन वाइस कैप्टन चॉइस रहेंगे लिटन दास, सौम्य सरकार जो भी खेले, और मुस्तफिजुर रहीम अगर आप टॉप ऑर्डर से बैट्समैन मिस कर रहे हैं तो ग्रैंड लीग में आप as a captain vice captain normal pick try कर सकते हैं। मोहम्मद सैफुद्दीन अगर फर्स्ट बॉलिंग करते हैं आपकी ग्रैंड लीग की वीसी की चॉइस रहेंगी। अब बात करते हैं Scotland की।
Scotland की प्रोबेबल इलेवन इस प्रकार रहेगी। हमारी मस्ट पिक रहेंगे जॉर्ज मुंशी, जिनका रिसेंट फॉर्म काफ़ी शानदार है और वार्म अप मैचेस में भी काफ़ी अच्छा परफॉर्म किया है। सेकंड मस्ट पिक रहेंगे रिची बेरिंगटन, जिनका हेड टू हेड रिकॉर्ड अच्छा है और रिसेंट फॉर्म भी काफ़ी शानदार है। कैलम मैकलियोड आपकी ग्रैंड लीग की पंट पिक रहेंगे, जिनका रिसेंट बैटिंग फॉर्म काफ़ी अच्छा है और बॉलिंग से भी कंट्रीब्यूट कर सकते हैं। माइकल लिस्क Bangladesh के तीन चार लेफ्ट हैंड बैट्समैन हैं, तो राइट आर्म ऑफ स्पिनर को हमेशा एडवांटेज रहता है और माइकल इस, इस चीज़ का फ़ायदा उठाकर आपको बॉलिंग से भी पॉइंट्स दे सकते हैं, जिनका बैटिंग फॉर्म काफ़ी शानदार है। पांचवी मस्ट पिक रहेंगे ब्रैडविल, जिनका रिसेंट बॉलिंग फॉर्म काफ़ी शानदार है और डेथ में भी बॉलिंग करते हैं। ग्रैंड लीग की पॉइंट पिक रहेंगे Kyle Coetzer as a captain vice captain अगर पहले बैटिंग करते हैं, और मैथ्यू क्रॉस आपकी मस्ट पिक रहेंगे, टेक्निकल साउंडेड बैट्समैन है। और नीचे बॉलिंग से जोश डेवी और एलेस्डेर इवेंस आपकी ग्रैंड लीग की पॉइंट पिक रहेंगे। अब बात करते हैं दोनों टीमों की क्या रहेंगी कैप्टन वाइस कैप्टन की चॉइसेस। Bangladesh की तरफ से सेफ कैप्टन वाइस कैप्टन की चॉइस रहेंगे Shakibul Hasan, different captain vice captain की चॉइस रहेंगे Mohammad Naeem, Mahmudullah. Mega GL captain vice captain choice रहेंगे नसूम अहमद, मुस्तफिजुर रहमान। Scotland की तरफ से कैप्टन वाइस कैप्टन की चॉइस रहेंगे safe captain vice captain choice रहेंगे हमारी Scotland की तरफ से Richie Berrington. Different captain vice captain choice रहेंगे George Munsey, Michael Leask. Mega GL captain vice captain choice रहेंगे ब्रैड will, Callum McLeod. अब देखते हैं क्या रहेगी हमारी ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग की स्ट्रेटेजी इस मैच के लिए। Bangladesh फेवरेट रहेगा इस मैच को जीतने के लिए। स्मॉल लीग और हेड हेड कॉन्टेस्ट हमें छः पाँच का बैलेंस कॉम्बो ट्राई करना चाहिए, जहां हमें इनफॉर्म टॉप ऑर्डर बैट्समैन को एज ए कैप्टन और वाइस कैप्टनसी हमें विकेट टेकिंग ऑलराउंडर को देनी चाहिए। मेगा जीएल कॉन्टेस्ट में हमें सात चार का कॉम्बो ट्राई करना चाहिए, specially in favour of Bangladesh, जहां हमें captaincy vice captaincy bowling allrounder को और इनफॉर्म टॉप ऑर्डर बैट्समैन और बॉलर को देनी चाहिए। अगर आप मेगा जीएल में आप यूनिक टीम ट्राई करना चाहते हैं तो एक दो टीम आप Scotland के फेवर में बनाइए, जहां आप captain vice captaincy Coetzer Munsey को दे सकते हैं, vice captaincy wicket taking bowler like Leask, Mark Watt और ब्रैडविल को आप टीम में दे सकते हैं। इस प्रकार आप डिफरेंट स्ट्रेटेजी यूज़ करके BalleBaazi ऐप पर पच्चीस टीमें बनाकर मेगा ग्रैंड लीग कॉन्टेस्ट में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। अब देखते हैं क्या रहेगा हमारा आज का BalleBaazi FREE LEAGUE CODE पाँच हज़ार रुपये के लिए। FREE LEAGUE CODE है BalleBaazi का इस मैच के लिए C T B A N S C O, C T Bansco. ये BalleBaazi ऐप पर आप मोर ऑप्शन पर जाकर ज्वाइन लीग करके FREE LEAGUE CODE ज्वाइन कर सकते हैं। एक ही एंट्री अलाउड है और अपनी बेस्ट से बेस्ट टीम उतार के आप अच्छा खासा विनिंग फ्री में ग्रैब कर सकते हैं। अब देखते हैं हमारी क्या रहेंगी इस मैच के लिए best tentative fantasy teams. Team one रहेगी हमारे स्मॉल लीग हेड टू हेड के लिए, जहां हमारे विकेट कीपर हैं मैथ्यू क्रॉस, बैट्समैन हैं Mohammad Naeem, Callum McLeod, George Munsey, allrounders हैं Mahmudullah, Shakibul Hasan, Richie Berrington, Michael Leask, bowlers हैं Mustafizur Rahman, Taskin Ahmed, Brad Wheal. Captaincy हमारी गई है शकीबुल हसन को, वाइस कैप्टनसी गई रिची बेरिंगटन को। इसमें वाइस कैप्टनसी आप महमूदुल्लाह को भी दे सकते हैं, इवन आप मुंशी या मैकलियोड को भी दे सकते हैं। मेगा जीएल की टीम हमारी इस प्रकार रहेगी, जो रहेगी हमारी टीम टू। विकेट कीपर है मैथ्यू क्रॉस, बैट्समैन है Mohammad Naeem, Calum MacLeod, George Munsey. Allrounders हैं महमूदुल्लाह, सकीब अल हसन, रिची बेरिंगटन। बॉलर्स हैं हमारे मुस्तफ़िजुर रहमान, नासूम अहमद, तस्कीन अहमद। बॉलर हैं स्कॉटलैंड की तरफ से हमारे ब्रैड व्हील। कैप्टनसी हमारी गई मोहम्मद नईम को, वाइस कैप्टनसी गई है नसूम अहमद को। वाइस कैप्टनसी आप तस्कीन या फिज को भी दे सकते हैं बांग्लादेश की तरफ से। इस प्रकार आप डिफरेंट टीम अपनी मेगा जीएल में उतार सकते हैं इन दोनों टीम को यूज़ करके। दोस्तों आज का आपको वीडियो हमारा कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए खेलते रहें, जीतते रहें और मचाते रहें। THANK YOU.